Hello everyone, welcome back to my channel Homewise by Leena. आज मैं आपको Kitchen organization सीरीज़ में Kitchen counter top organization के बारे में इस वीडियो में दिखाने वाली हूँ। वैसे तो मेरे चैनल में Kitchen counter top organization के ऊपर ऑलरेडी दो वीडियोस मैंने बनाए हैं, उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। जो मेरा पहला Kitchen counter top organization के ऊपर वीडियो है, ये मैंने मेरे पुराने घर के किचन का बनाया है, और दूसरा जो small kitchen counter top organization इस पे जो वीडियो है ये मैंने इसी घर में बनाया था। लेकिन अगर आप के घर में स्मॉल किचन है और काउंटर टॉप भी स्मॉल है तो आप कैसे उसे ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं, ये मैंने इस वीडियो में दिखाया था। और मैं ऐसी औरत हूँ कि मैं घर में ज़्यादा दिन तक एक ही ऑर्गेनाइजेशन रखे, एक ही डेकोरेशन रखे, इसे यूज़ करते रहे तो मैं जल्दी से बोर भी हो जाती हूँ। तो मैं हमेशा घर में चेंजेस करती रहती हूँ, ऑर्गेनाइजेशन चेंज करती रहती हूँ। वैसे ही मैंने किचन में भी ऑर्गेनाइजेशन थोड़ा सा चेंज किया है और नए आइटम्स को मैंने परचेज़ किया है, नए ऑर्गेनाइजर्स को मैंने परचेज़ किया है। इन सारी जो प्रोसेस है ये मैंने इस वीडियो में अभी मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि कौन से ऑर्गेनाइजर्स मैंने किस तरह से काउंटर टॉप के ऊपर यूज़ किया है, मैंने कैसे किचन को डेकोरेट किया है, काउंटर टॉप को डेकोरेट किया है, ये सब मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ज़्यादा वक्त न लेते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो मैं सबसे पहले आपको मेरे Kitchen counter top का एक ओवरव्यू दे देती हूँ। ये है Kitchen counter top और मेरा जो किचन है ये नॉन मॉड्यूलर किचन है। इसी वजह से मैंने चीज़ों को काउंटर टॉप के ऊपर और वॉल के ऊपर ऑर्गेनाइज करने की कोशिश की है। ये है फोर बर्नर का गैस स्टोव जो ग्लास का बना हुआ है। ये गैस जो गैस स्टोव है ये अच्छे क्वालिटी के ग्लास का बना हुआ होता है, तो ये बहुत ही सेफ होता है। इसमें चार बर्नर्स दिए हैं, दो बड़े बर्नर है और दो छोटे बर्नर हैं। और बहुत लोग बोलते हैं कि ग्लास का जो ग्लास स्टोव होता है उसे साफ़ करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन मेरा मानना बिल्कुल यही नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही आसान होता है साफ़ करना। आप सिर्फ एक गीला कपड़ा ले लीजिए और उसे अच्छे से साफ़ कर लीजिए तो आपका जो गैस स्टोव है अच्छे से चमकने लगता है।
तो मैंने थोड़ा सा कैमरा ऊपर करके आपको दिखाया कि कैसा ये गैस स्टोव दिखता है। और इसके जो पैर आते हैं ये मैंने स्टील के लगाए हैं क्योंकि इसकी हाइट बढ़ गई है, तो आप इस स्टोव के नीचे से भी काउंटर टॉप को अच्छे से वाइप कर सकते हैं। इस साइड में मैंने कुछ चीज़ों को ऑर्गेनाइज किया है और ये जो साइड ये मैंने खाली रखी है क्योंकि आप जब रोटी बेलने के लिए, सब्ज़ी साफ़ करने के लिए, कट करने के लिए आपको जगह होनी चाहिए काउंटर टॉप के ऊपर, इसीलिए मैंने ये पूरा जगह खाली छोड़ा है। इसके बाजू में है सिंक और ये बहुत ही छोटा काउंटर टॉप है, सिर्फ एक साइड से ही बना हुआ है। और ग्लास स्टोव के बाजू वाले साइड में मैंने ये जो स्टेनलेस स्टील का टू टीयर का शेल्फ रखा है, ये इसे वॉल पे हैंग करने के लिए ऑप्शन दिया है, लेकिन मैंने इसे काउंटर टॉप के ऊपर ही रखा है। ये जो मेरा पास स्टेनलेस स्टील का कंटेनर था उसके अंदर मैंने ये जो सारे चम्मच रखे हैं, छुरी, लाइटर वगैरह, ये सब मैंने इसके अंदर रख दिया है। मैंने धीरे धीरे सब प्लास्टिक का यूज़ करना अवॉइड कर रही हूँ और धीरे धीरे मैं प्लास्टिक के चीज़ों को स्टेनलेस स्टील और ग्लास के साथ चेंज कर रही हूँ। और ये जो ग्लास कंटेनर इसमें नमक है और पीछे मैंने ग्रेटर रखा है। इसके नीचे वाली शेल्फ में ये मैंने तेल का कंटेनर रखा है और इसके नीचे एक मैंने प्लेट रखी है ताकि जो इसका बेस है ये ख़राब ना हो। ये है तेलदानी और घीदानी। पीछे मैंने हींग की बोतल रखी है। इसे साफ आप रोज़ गीले कपड़े से कर ले तो ये चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं होता है। बहुत लोग बोलते हैं कि स्टोव के बाजू में रखने से ये जल्दी चिपचिपा हो जाता है। हाँ, जल्दी चिपचिपा भी हो जाता है, लेकिन आप हर रोज़ इसे दो मिनट दे साफ करने के लिए तो अच्छे से ये बहुत दिनों तक रहता भी है। इसके बाजू में मैंने एक इलेक्ट्रिक केटल रखी है। हम रोज़ गर्म पानी पीते हैं और मैं बहुत सारी जो ग्रेवियाँ बनाती हूँ उसमें मैं गर्म पानी का यूज़ करती हूँ, इसीलिए मैंने ये जो केटल है ये काउंटर टॉप के ऊपर रखा है। और ये जो है यहाँ पे मैंने चाय की छन्नी को हैंग करके रखा है। और इसके बाजू में ये है हमारा फ्रिज। सिर्फ आपको दो मिनट रोज़ देना है इन सारी चीज़ों को साफ़ करने के लिए, तो आपका किचन कभी भी गंदा नहीं लगेगा। अब मैं आपको किचन वॉल को कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं ये दिखाने वाली हूँ।
ये है स्टेनलेस स्टील का अगेन टू टीयर का वॉल शेल्फ। ये आपने मेरे बहुत सारे वीडियोस में देखा होगा, लेकिन जो नए मेरे व्यूवर्स है इनके लिए मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैंने ऊपर जो डेली में यूज़ होते हैं उन सारे मसालों को ग्लास कंटेनर्स में यूज़ किया है और जो नीचे वाला शेल्फ है उसमें मैंने चाय पत्ती और शक्कर को अगेन ग्लास के कंटेनर में रखा है। और ये जो स्पून होल्डर है ये स्टेनलेस स्टील का है, इसमें मैंने स्पून रखे हैं। मैंने आपको पहले भी बताया कि मैंने प्लास्टिक को बहुत ही कम यूज़ कर रही हूँ और इसे धीरे धीरे मैं ग्लास और स्टेनलेस स्टील के साथ चेंज कर रही हूँ। ये वॉल शेल्फ मैंने वॉल के ऊपर हैंग किया है और इसके ऊपर मैंने एक क्लॉथ हैंगर आता है वो उसे वॉल पे लगाया है और उस पर मैंने कप्स को हैंग किया है। अगर आप देखने जाए तो ऊपर मैंने कप लगाए हैं और नीचे वाली शेल्फ में मैंने चाय और शक्कर को रखा है। तो आप एक तरफ से कहना कह सकते हैं कि ये छोटा सा स्टेशन भी बन गया है। नॉन मॉड्यूलर किचन में भी आप अच्छे से आइडिया लगाकर स्टेशन बना सकते हैं। आप चाहे तो इस आइडिया को अपने घर में भी यूज़ करें। और ये जो ऊपर पाइप जा रही थी वो पानी के टंकी की थी, वो अच्छी नहीं लग रही थी, तो मैंने इसके ऊपर ये आर्टिफिशियल क्रीपर को लगा दिया है। तो किचन भी अच्छे से डेकोरेट हो गया है और बहुत ही सुंदर दिख रहा है। बहुत सारे कलर्स इसमें ऐड हो गए, ग्रीन है और कप्स के तो अलग अलग कलर है। तो आपने देखा कि एक तरफ से डेकोरेट भी हो गया मेरा किचन और ऑर्गेनाइज भी हो गया अच्छी तरह से। ये पूरा आपने देखा होगा मेरा किचन काउंटर टॉप। और इसके बाजू में मैंने वाटर फिल्टर लगाया है और नीचे एक स्लैब दिया है, इसमें मैंने ग्लास का स्टैंड रखा है और थोड़ा सा आर्टिफिशियल प्लॉट फ्लावर पॉट मैंने रख दिया है थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए किचन को। और नीचे सिंक है। तो दोस्तों आपको मैं ये मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Till then bye.